मणिपुर हिंसा मुद्दे पर विपक्षी पार्टियों के हंगामे के बाद संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही स्थगित। मैसूर में आज से थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन शुरू। इस सम्मेलन की मेजबानी कर रहा ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन। मुख्यमंत्री ने बेरोजगारी भत्ता योजना की चौथी किश्त जारी की। हितग्राहियों के खाते में लगभग 32 करोड़ रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के स्पेशल मॉनिटर छह दिवसीय छत्तीसगढ़ दौरे पर। रायपुर महासमुंद के बाद दुर्ग और राजनांदगांव जिले का करेंगे दौरा। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ अमृता शर्मा और अब समाचार विस्तार से। मणिपुर हिंसा मुद्दे पर विपक्षी पार्टियों के हंगामे के बाद संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही दो बजे तक के लिए आज स्थगित कर दी गई। लोकसभा की कार्यवाही शुरू होते ही कांग्रेस, डीएमके, टीएमसी और दूसरी पार्टियों सहित सभी विपक्षी पार्टियों के सदस्य सरकार के विरुद्ध नारेबाजी करते हुए सदन के बीचों बीच आ गए। वे इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान की मांग कर रहे थे। अध्यक्ष ओम बिरला ने प्रश्नकाल चलाने की पूरी कोशिश की। उन्होंने सदन की कार्यवाही नहीं चलने देने वाले, विरोध करने वाले सदस्यों से प्रश्न किया। इसी हंगामे के बीच अध्यक्ष ओम बिरला ने सदन की कार्यवाही दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी। इसी तरह राज्यसभा की भी कार्यवाही पहले स्थगन के बाद जब दोबारा दोपहर बारह बजे शुरू हुई तो कांग्रेस, डीएमके, टीएमसी, आरजेडी, आम आदमी पार्टी और दूसरी पार्टियों सहित विपक्षी सदस्यों ने मणिपुर मुद्दे को लेकर नारेबाजी शुरू कर दी। सभापति जगदीप धनखड़ ने प्रश्नकाल चलाने की कोशिश की, लेकिन हंगामे के कारण सदन को दो बजे तक के लिए स्थगित किया गया। सत्ता पक्ष के सांसद सदस्य पीयूष गोयल ने कहा कि सरकार आज दो बजे तक इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए तैयार है। उन्होंने आरोप लगाया कि विपक्षी पार्टियाँ चर्चा से भाग रही हैं।
इस सदन में मणिपुर की चर्चा हम चाहते हैं, हम आज की आज चाहते हैं, आज की आज चर्चा शुरू की जाए 176 रूल में, और आज की आज दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। मुझे लगता है ये विपक्ष की रणनीति, रोज आपको तकलीफ देना, कोई नाम पढ़ने की जरूरत नहीं है। पूरा सदन इस बात से सहमत है, कार्रवाई शुरू की जाए और आज दोपहर को ही दो बजे मणिपुर के ऊपर चर्चा शुरू की जाए।
मान्य सदस्य।
आज सदन की कार्यवाही जब शुरू हुई तो कांग्रेस, डीएमके, टीएमसी, आम आदमी पार्टी और अन्य पार्टियों सहित विपक्षी सदस्यों ने सदन की सारी कार्यवाही निलंबित करके नियम दो सौ सड़सठ के तहत मणिपुर मुद्दे पर चर्चा की मांग की। विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस मुद्दे पर सदन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बयान देने की अपनी मांग वापस दोहराई। मैसूर में आज से थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन शुरू हो रहा है। 2 अगस्त तक चलने वाले इस सम्मेलन की मेजबानी थिंक ट्वेंटी सचिवालय का ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन कर रहा है। थिंक ट्वेंटी जी ट्वेंटी का ही एक कार्य समूह है जो बहुपक्षीय समूहों के लिए विचारों के कोष के रूप में काम कर रहा है। इसका उद्देश्य जी ट्वेंटी के लिए प्रासंगिक नीतिगत मुद्दों पर उच्च स्तरीय विशेषज्ञों और वैचारिक समूहों को चर्चा के लिए एक साथ एक मंच पर लाना है। तीन दिनों के सम्मेलन में सात थिंक ट्वेंटी कार्यबलों के प्रतिष्ठित सदस्य और विश्व भर के नीति विशेषज्ञ भाग लेंगे। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता की प्राथमिकताओं से संबंधित विचारों और दृष्टिकोण को एक साथ प्रदर्शित करने का यह एक अद्वितीय अवसर है। इस दौरान सतत विकास के लिए उचित जीवन शैली, व्यापक अर्थव्यवस्था और व्यापार, महिलाओं के नेतृत्व में विकास, डिजिटल बदलाव, हरित बदलाव, वैश्विक वित्तीय व्यवस्था, सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करने की प्रक्रिया में तेजी लाने और बहुपक्षवाद के पुनर्निर्धारण से जुड़े मुद्दे पर चर्चा होगी। इसके साथ ही इसमें थिंक ट्वेंटी इंडिया की एक पहल के रूप में थिंक ट्वेंटी आइडिया बॉक्स के उल्लेखनीय विचारों को भी पेश किया जाएगा, ताकि लोगों को जी ट्वेंटी की प्रक्रिया से जुड़ने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। थिंक ट्वेंटी सचिवालय के प्रमुख और ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के अध्यक्ष डॉक्टर समीर सरन ने बताया कि जी ट्वेंटी और अन्य निमंत्रित देश के 131 सह अध्यक्षों के पिछले आठ महीनों तक मंथन करने के बाद जी ट्वेंटी के नेतृत्व के विचार के लिए कुछ विशिष्ट और व्यापक सिफारिशें दी गई हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज अपने निवास कार्यालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ऑनलाइन बेरोजगारी भत्ता योजना की चौथी किश्त जारी की। इस दौरान एक लाख बाईस हजार छह सौ पच्चीस हितग्राहियों के खाते में लगभग बत्तीस करोड़ रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर किया गया है। बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत अब तक लगभग बारह सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि युवाओं के खाते में पहुँच चुकी है। बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत 80 करोड़ बहत्तर लाख तीस हजार रुपए की राशि युवाओं को बांटी गई है। इस प्रकार यदि जुलाई महीने की भी राशि को शामिल कर लिया जाए तो अब तक लगभग 112 करोड़ रुपए की राशि युवाओं के अकाउंट में जा चुकी है। बेरोजगारी भत्ते की राशि जारी करने के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि युवा पीढ़ी हमारे प्रदेश का भविष्य है, इसलिए युवाओं को आर्थिक और वैचारिक रूप से मजबूत होना होगा। इसके लिए राज्य सरकार प्रयासरत है।
युवाओं से ही ये जो वर्तमान पीढ़ी है वही हमारे प्रदेश और देश के भविष्य हैं। कैसे छत्तीसगढ़ को गढ़ना है वो आप सबके कंधों पर है और इसलिए आपको आर्थिक रूप से, वैचारिक रूप से बहुत मजबूत होना होगा। यदि छत्तीसगढ़ को हम मजबूत बनाना चाहते हैं तो युवा मजबूत होंगे तब छत्तीसगढ़ मजबूत होगा। और इसलिए मैं पहले दिन ही भाषण दिया था, जब पहली बेरोजगारी भत्ता जब मैंने वितरित किया तब मैंने कहा था कि मुझे खुशी नहीं है कि मैं बेरोजगारी भत्ता दे रहा हूं, मुझे खुशी तब होगी जब आपके हाथ में रोजगार होगा।
पंचायत मंत्री रविंद्र चौबे ने बताया कि बेरोजगारी भत्ते की राशि ग्रामीण युवाओं के लिए बेहद जरूरी है और ज्यादातर राशि ग्रामीण युवाओं को दी जा रही है।
हमन गांव वाले हन अभी एमा अभी देखत रहेन बयासी परसेंट ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगार मतलब बेरोजगारी भत्ता भी आंकड़ा जो अवनीश सरन बतात रही से बयासी परसेंट एकर मतलब है जतका आवेदन आत है तेमा ज्यादा से ज्यादा हमारे गांव के लइका मन ले एमा सीधा लाभ मिला थे।
बेरोजगारी भत्ते के आवेदन के साथ ही युवाओं को कौशल प्रशिक्षण के लिए चिन्हांकित भी किया जा रहा है। जो युवा कौशल प्रशिक्षण चाहते हैं उन्हें विभिन्न संस्थाओं में प्रशिक्षित किया जा रहा है। 4228 युवाओं को प्रशिक्षण फिलहाल दिया जा रहा है। मुख्य न्यायाधीश श्री रमेश सिन्हा द्वारा माननीय न्यायमूर्ति श्री दीपक कुमार तिवारी को छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के स्थायी जज के रूप में शपथ दिलाई गई। शपथ ग्रहण का मुख्य कार्यक्रम उच्च न्यायालय के कोर्ट हॉल क्रमांक एक में आज सुबह 10 बजे संपन्न हुआ। गौरतलब है कि माननीय न्यायमूर्ति श्री दीपक कुमार तिवारी एडिशनल जज छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय बिलासपुर को स्थायी जज में नियुक्ति संबंधी अधिसूचना विधि एवं विधायी कार्य विभाग नई दिल्ली से जारी कर दी गई है। न्यायमूर्ति दीपक कुमार तिवारी की नियुक्ति 8 अक्टूबर 2021 को एडिशनल जज छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय में की गई थी। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नई दिल्ली के स्पेशल मॉनिटर बालकृष्ण गोयल छह दिवसीय छत्तीसगढ़ दौरे पर हैं। रायपुर के दौरे के बाद आज महासमुंद मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पताल की मॉनिटरिंग करने वे पहुंचे। इस दौरान गोयल ने अस्पताल रिकॉर्ड के जांच में मिली खामियों को दुरुस्त करने का निर्देश दिया। उसके बाद दूर दराज इलाके से पहुंचे मरीजों से उन्होंने बातचीत की, उनकी समस्याएं और परेशानियों को लेकर चर्चा भी की। निरीक्षण करने पहुंचे गोयल ने बताया कि राष्ट्रीय मानवाधिकार का संकल्प है कि कहीं भी मानवाधिकारों का हनन न हो और आयोग का केंद्र तथा राज्य सरकार की स्कीम पॉलिसी जो है वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का जो एक संकल्प है कि मानवाधिकारों का हनन किसी भी प्रकार से और किसी स्तर पे ना हो, उसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए कि हम ग्राउंड ज़ीरो पर आकर ये देखते हैं कि जो सरकार की स्कीम्स हैं, केंद्र की और राज्य की स्कीम्स, पॉलिसीज़ और एक्ट, उनकी पालना ठीक तरीके से हो रही है या नहीं हो रही। तो आज मैं अपने दौरे में महासमुंद के इस डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में पहुंचा हूं। अभी मैंने यहाँ का रिकॉर्ड जांचा है जो कि काफ़ी हद तक मुझे ठीक मिला। कुछ मामूली खामियां हैं, उनको दुरुस्त करने के लिए मैंने बता दिया है।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग स्पेशल मॉनिटर बालकृष्ण गोयल जिला अस्पताल के बाद सिटी कोतवाली, वृद्धाश्रम, बाल संप्रेषण गृह, सरकारी स्कूल, आंगनबाड़ी, बाल गृह, दत्तक ग्रहण एजेंसी का निरीक्षण करेंगे। महासमुंद के बाद वे मानवाधिकार आयोग की पूरी टीम के साथ दुर्ग और राजनांदगांव जिले का भी दौरा करेंगे। ग्रामीणों को जुलाई से अक्टूबर तक आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि यह खेती किसानी का समय होता है। लेकिन मनरेगा ऐसी स्थिति में ग्रामीण क्षेत्रों के लिए आर्थिक मजबूती का आधार बन रहा है। बारिश के मौसम में जांजगीर चांपा जिले के अकलतरा ब्लॉक के ग्राम पंचायत कटघरी, पोंडी, पचरी, करहीडी के ग्रामीणों को मनरेगा के माध्यम से रोजगार मिल रहा है। आज मनरेगा के माध्यम से इन ग्राम के सैकड़ों मजदूरों को कोसाबाड़ी में काम मिला है और हर सप्ताह उनको भुगतान भी किया जा रहा है, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हुई है और इसके साथ ही खेती किसानी में आर्थिक सहयोग भी मिला है। सहायक संचालक रेशम विभाग के हेमलाल साहू ने बताया कि ग्राम कटघरी की महिलाओं को मनरेगा द्वारा रोजगार दिया जा रहा है, क्योंकि अभी का समय ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक तंगी का समय होता है। खेती किसानी, बच्चों की पढ़ाई लिखाई और दूसरे महत्वपूर्ण खर्च होते हैं। ऐसे वक्त में हमारे विभाग द्वारा मनरेगा के तहत रोजगार दिया जा रहा है।
हमारे जिले में रेशम केंद्रों में मनरेगा के तहत जो है ना अर्जुना के पौधरोपण में निंदाई गोड़ाई एवं पौधरोपण के कार्य कराए जा रहे हैं और इससे जो है ना ग्रामीणों को अर्जुना के पौधों में कोसा के क्रिया पालन कर कोसा उत्पादन में सहायता मिलती है और उनकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ बनती है।
मनरेगा योजना में काम मिलने से उत्साहित मजदूरों ने बताया कि बरसात के मौसम में जो पैसा मिल रहा है मनरेगा के माध्यम से, उससे आर्थिक स्थिति में सुधार हुआ है।
बरसात के दिन म बरसात के दिन म कोई काम बुता ज़्यादा दिक्कत जाथे हमन ला त कोसाबाड़ी मनरेगा काम चलत हेवे। बढ़िया हमन ला सरकार ह काम दे देहे हेवे।
छोलाई धोलाई चलत हे, खातू माटी डलाई चलत हे बढ़िया से। सरकार ह बढ़िया हमन ला मनरेगा काम देहे हावय त ओकरे वजह से हमन लइका मन ला पढ़ाई लिखाई करत हन। हफ्ता के हफ्ता पैसा कौड़ी आ जाथे त लइका मन ला बढ़िया पढ़ात हवन। तीन हफ्ता होगे काम चलत हे।
अउ लइका मन के बढ़िया पढ़ाई लिखाई चलत हे। एतका झन बीस पच्चीस झन मजदूर हे इहा बढ़िया काम करत हे अउ हफ्ता के हफ्ता पैसा मिल जाथे।
काम करे आए हन मनरेगा वाला काय कथे हफ्ता के हफ्ता पैसा मिलत हे तीन हफ्ता होगे हमन ला पैसा मिल मिलत हेवय। काम एती छोलई गोड़ई चलत हेवय अउ बेसरा मुरुंधाई चलिस हेवय अउ एती काम चलत हेवय संगी मन काम करत हे दीदी बहिनी मन।
चम्मास के महीना म यहाँ रेशम के रेशम म मनरेगा के अंतर्गत काम चलत हे और सबसे दिक्कत होथे कि चम्मास के महीना म पैसा कौड़ी के, लेकिन यहाँ पे मनरेगा के अंतर्गत काम बुता चलत हे और यहाँ अब्बड़ झिन आथन चालीस पैंतालीस झिन और मैं खुद पढ़इया हूँ और इमा के पैसा के मैं खुद पढ़थों लिखथों।
कोसाबाड़ी में काम करते हुए आदिवासी मजदूर छत्तीसगढ़ी लोकगीत भी गाते रहते हैं, जिससे उनका काम में मन लगा रहता है और स्वस्थ मनोरंजन भी होता है। वहीं आकाशवाणी केंद्र बिलासपुर द्वारा इन सभी के लोकगीतों की रिकॉर्डिंग हुई और इसके बाद प्रस्तुति की गई। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू नई दिल्ली के जुलाई 2023 सत्र की प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। इग्नू में स्नातक डिग्री, पीजी डिग्री और पुस्तकालय विज्ञान में सर्टिफिकेट कोर्स सहित विभिन्न प्रकार के सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और पीजी डिप्लोमा में जुलाई 2023 सत्र की प्रवेश प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया आरंभ हो गई है। इसमें प्रवेश की अंतिम तिथि 15 जुलाई 2023 है। महाविद्यालय के नियमित विद्यार्थी सहित सभी प्रकार के विद्यार्थी इसमें अपना प्रवेश ले सकते हैं। विद्यार्थी अपनी नियमित डिग्री के साथ विभिन्न प्रकार के रोजगार उन्मुख सर्टिफिकेट, डिप्लोमा तथा पीजी डिप्लोमा इत्यादि पाठ्यक्रमों में इग्नू से प्रवेश ले सकते हैं। भारत सरकार द्वारा एक साथ दो डिग्री करने की मान्यता दे दी गई है, जिसमें विद्यार्थी अपनी नियमित डिग्री के साथ ही दूसरी डिग्री इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय द्वारा कर सकते हैं। एसटी एससी श्रेणी के विद्यार्थियों के लिए स्नातक कला पाठ्यक्रम निःशुल्क प्रवेश की सुविधा इग्नू द्वारा दी गई है। विद्यार्थी अधिक जानकारी एवं रजिस्ट्रेशन के लिए इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट www.ignou.ac.in पर विजिट कर सकते हैं। प्रवेश प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन व्यवस्था उपलब्ध है। और अब कुछ खबरें जिलों से। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने निवास कार्यालय में छत्तीसगढ़ी भाषा छात्र विकास समिति के सदस्यों से सौजन्य भेंट मुलाकात की। मुख्यमंत्री ने इस दौरान छत्तीसगढ़ी साहित्यकार श्री दुर्गा प्रसाद पारकर की रचनाओं के संग्रह पर आधारित गीत संग्रह सुमिरम छत्तीसगढ़ का भी विमोचन किया। उनकी रचनाएं बहु हाथ के पानी और सुदामा के चाउर हेमचंद विश्वविद्यालय दुर्ग और रविशंकर विश्वविद्यालय के एमए छत्तीसगढ़ी के पाठ्यक्रम में शामिल है।
छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय बिलासपुर के मुख्य न्यायाधीश श्री रमेश सिन्हा ने आज छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के आवासीय परिसर का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने नवीन आवासों के निर्माण के संबंध में जानकारी ली। नवीन निर्माणों की गुणवत्ता तथा पुराने आवासों की उचित मरम्मत इत्यादि के संबंध में अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।